जय सिया राम दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं mangal compusolution limited company के ipo के बारे में। कब से ipo हमारा खुलने जा रहा है, कंपनी कितने करोड़ रुपए का इशू साइज लेके आई है, उसका प्राइस बैंड क्या है, कंपनी के फाइनेंशियल क्या है, कंपनी बिजनेस क्या करती है, ipo का करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम क्या चल रहा है, ipo में हमें अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये सभी बातें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा। हम सबसे पहले कंपनी के बिजनेस की बात करें, कंपनी की जो स्थापना है वो 2011 में हुई थी और, और company hardware rental solution provide करवाती है। मतलब आरटी के हार्डवेयर्स हो गए, उनको कंपनी रेंट पे देती है और उनके थ्रू अपना रिवेन्यू जनरेट करती है। तो कंपनी जो आईटी के इक्विपमेंट रेंट के लिए अवेलेबल करवाती है, उनमें अगर हम देखें तो उनमें company laptop, desktop, projector, router, switches, work station, LCD इत्यादि वेरियस एक्सेसरीज हैं जो कंपनी रेंट पे देती है और उनसे अपना रिवेन्यू जनरेट करती है। कंपनी ने अपने बिजनेस को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है। पहला वो है कि कंपनी जो आईटी के इक्विपमेंट्स हैं, ये लैपटॉप, डेस्कटॉप वगैरह जो रेंट पे देती है उनसे अपना रिवेन्यू जनरेट करती है। जो आईटी के इक्विपमेंट है उनको बेच के भी कंपनी अपना रिवेन्यू जनरेट करती है। साथ ही जो आईटी के इक्विपमेंट है उनकी मेंटेनेंस करके भी कंपनी अपना रिवेन्यू जनरेट करती है। हम कंपनी कुछ कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ की बात करें तो कंपनी जो प्रोडक्ट ऑफर करती है उनमें काफ़ी वैरायटी है, जिसमें company HP, Dell, Lenovo and अन्य कंपनियों की कंपनी वो आईटी के जो हार्डवेयर हैं वो अवेलेबल करवाती है। कंपनी की कस्टमर सेंट्रिक अप्रोच है, मतलब वो अपने कस्टमर की ज़रूरतों का ध्यान रखती है। इसलिए कंपनी की twenty four into seven dedicated support team है। अगर किसी को सर्विस की ज़रूरत भी पड़ती है वो twenty four into seven company ये सर्विस प्रोवाइड भी करवाती है। और साथ ही जो रेंटेड इक्विपमेंट होते हैं, अगर उनमें किसी में ब्रेकडाउन आ जाता है तो कंपनी उनके डाउनटाउन को भी कम करती है, जीरो के बराबर ही है। अगर किसी में ब्रेकडाउन वगैरह आता है तो रिपेयर करने के बजाय उसको दूसरे इक्विपमेंट से रिप्लेस कर देती है और फिर उसको अपने पास ले जाके उसको रिपेयर करती है। सितंबर 2024 के अकॉर्डिंग देखें तो कंपनी में 24 फुल टाइम एम्प्लॉय अभी काम कर रहे हैं, जिसमें कंपनी के 5 डायरेक्टर्स हैं। कंपनी के फाइनेंशियल्स की बात करें तो कंपनी का अगर हम रिवेन्यू देखें तो 2022 में कंपनी का रिवेन्यू लगभग साढ़े अट्ठारह करोड़ रुपए था, फिर वो बढ़ के लगभग साढ़े चौंतीस करोड़ रुपए हो गया और फिर 2024 में उसमें काफ़ी गिरावट देखने को मिली, वो लगभग साढ़े तेईस करोड़ रुपए के आसपास रहा। फाइनेंशियल ईयर 25 के फर्स्ट क्वार्टर की बात करें तो उसमें कंपनी का जो रिवेन्यू है लगभग साढ़े चार करोड़ रुपए के आसपास रहा। कंपनी का जो रिवेन्यू है वो काफ़ी फ्लक्चुएट कर रहा है। हम कंपनी का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो 2022 में कंपनी ने छियासी लाख रुपए का प्रॉफिट किया था और 2023 में वो कंपनी का जो प्रॉफिट है वो 7 करोड़ रुपए तक पहुंच गया और 2024 में कंपनी का प्रॉफिट गिर के लगभग 3.85 करोड़ रुपए रह गया। तो कंपनी के प्रॉफिट में भी गिरावट नज़र आ रही है रिवेन्यू के साथ साथ ही। और फाइनेंशियल ईयर 25 के फर्स्ट क्वार्टर में कंपनी का प्रॉफिट लगभग 80 लाख रुपए के आसपास रहा। कंपनी की जो सेल्स हैं वो कंसिस्टेंट नहीं है, उनमें काफ़ी फ्लक्चुएशन हो रहा है और कंपनी के पास 10 करोड़ 80 लाख रुपए के रिजर्व हैं, उसके अगेंस्ट में कंपनी के ऊपर लगभग साढ़े अट्ठारह करोड़ रुपए का भी कर्जा नज़र आ रहा है। तो कंपनी के ऊपर रिजर्व से ज़्यादा कर्जा है।
इकसठ करोड़ रुपए की फिलहाल कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन अभी नज़र आ रही है। कंपनी का जो डेप्ट टू इक्विटी रेशो देखें वो पॉइंट नाइन का नज़र आ रहा है, वो एक से ही कम है, लेकिन फिर भी वो एक के आसपास ही नज़र आ रहा है, तो कंपनी के लिए डेप्ट भी एक चिंता का विषय है। वहीं अगर हम देखें कंपनी ने अपने ipo की वैल्यूएशन क्या रखी है, तो कंपनी अट्ठारह के मल्टीपल पी पे अपने ipo को लेके आ रही है। अगर हम इसके कंपटीटर से इसको कंपेयर करते हैं तो इसका जो कंपटीटर यहाँ पे दिखाया हुआ है वो है सिलिकॉन रेंटल सॉल्यूशन लिमिटेड। उसका जो ईपीएस चल रहा है वो बारह पॉइंट छप्पन का है और जबकि इस कंपनी का वो सिर्फ थ्री पॉइंट एट सिक्स का है। कंपनी से ऑलमोस्ट चार गुना उस कंपनी का ईपीएस चल रहा है। प्री ipo जो कंपनी का पी है वो साढ़े ग्यारह का चल रहा है, उसके कंपटीटर्स का वो लगभग बीस के आसपास चल रहा है। वैल्यूएशन वाइज देखें तो कंपनी इससे थोड़ा चीपेस्ट नज़र आ रही है, लेकिन अर्निंग से कंपेयर करें इसके कंपटीटर्स का जो ईपीएस है इस कंपनी से ऑलमोस्ट चार गुना पे अभी नज़र आ रहा है। बातों को ध्यान में रखते हुए देखें तो कंपनी की जो वैल्यूएशन है वो थोड़ी महंगी नज़र आ रही है। अगर हम कंपनी का ऑब्जेक्ट देखें, कंपनी किस वजह से ipo को लेके आ रही है, तो कंपनी अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने जा रही है, उसके लिए कंपनी इस पैसे का यूज़ करेगी। साथ ही जनरल कॉर्पोरेट पर्पज़ के लिए भी कंपनी इस पैसे का यूज़ कर सकती है। यह ipo 12 से 14 नवंबर के बीच में खुला रहेगा। कंपनी ने जो इसका प्राइस बैंड रखा है वो पैंतालीस रुपये पर शेयर का रखा है, मतलब कि यह एक फिक्स्ड इशू प्राइस ipo है। एक लोट में हमें इसमें लगभग तीन हज़ार शेयर मिलेंगे। टोटल इशू साइज कंपनी लगभग सोलह पॉइंट टू थ्री करोड़ रुपए का लेके आई है और सारी की सारी जो होल्डिंग्स हैं वो फ्रेश इशू के जरिए कंपनी मार्केट में अभी यहाँ पे बेच रही है। बारह नवंबर के दिन इसकी अलॉटमेंट का पता लगेगा। जिनको अलॉटमेंट नहीं मिलता उनका रिफंड उन्नीस नवंबर के दिन आ जाएगा और जिनको मिल जाएगा उनके शेयर भी उनके डीमैट अकाउंट में उन्नीस नवंबर के दिन ही क्रेडिट हो जाएंगे, या फिर बीस नवंबर को जब इसकी लिस्टिंग होगी तो दस बजे से पहले उनके शेयर उनके डीमैट अकाउंट में क्रेडिट हो जाएंगे। रिटेल कैटेगरी के लिए इसमें फिफ्टी परसेंट कोटा रिजर्व रखा गया है। रिटेल कैटेगरी में हम मिनिमम और मैक्सिमम एक ही लोट अप्लाई कर सकते हैं। एक लोट के लिए हमें इसमें एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये इसमें पे करने पड़ेंगे। तो आज के अकॉर्डिंग अगर इसका जो ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है वो लगभग तीन रुपये के आसपास चल रहा है, जो कि टोटल लगभग साढ़े छः परसेंट के आसपास है। पैंतालीस रुपये का इसका इशू प्राइस है, उस पर तीन रुपये का अलग से लिस्टिंग यानी है आज की डेट के अकॉर्डिंग दे सकता है। तो इसकी जो लिस्टिंग है हमें वो लगभग अड़तालीस रुपये के आसपास आज के ग्रे मार्केट प्रीमियम के अकॉर्डिंग हो सकती है। हम ओवरऑल बात करें इस ipo में अप्लाई करें या ना करें, मैं अपना व्यू बताऊं तो मैं इस ipo में अप्लाई नहीं करने वाला, क्योंकि कंपनी की जो सेल्स हैं वो कंसिस्टेंट नज़र नहीं आ रही है। वहीं अगर हम पिछले तीन साल से देखें तो कंपनी की सेल्स में लगातार गिरावट ही आ रही है। दो हज़ार बाईस के बाद कंपनी की सेल्स में दो हज़ार तेईस में थोड़ा जंप आया था, लेकिन दो हज़ार तेईस के बाद से कंपनी की सेल्स लगातार गिर रही हैं और कंपनी का प्रॉफिट भी गिर रहा है, तो वह एक चिंता का विषय है। दूसरा ये है कि कंपनी के ऊपर कर्जा भी काफ़ी ज़्यादा नज़र आ रहा है, उसके अगेंस्ट में कंपनी के पास उतने रिजर्व नहीं हैं और कल को अगर इसकी सेल्स पे और भी इम्पैक्ट आता है तो कम लोन लिया हुआ उसका इंटरेस्ट पे करने में भी काफ़ी इश्यू हो सकता है। कंपनी का ग्रे मार्केट प्रीमियम भी कोई इतना फ़िलहाल अभी खास नहीं चल रहा, वो सिर्फ छः साढ़े छः परसेंट के आसपास ही चल रहा है, तो उसमें भी एक रिस्क है। सभी पैरामीटर्स को देखते हुए तो मैं तो इस ipo को अवॉइड करने वाला हूँ। आप अपने फाइनेंशियल के अकॉर्डिंग अपना डिसीजन ले सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। ऐसे ही ipo से रिलेटेड अपडेटेड वीडियो के लिए हमारे साथ बने रहिए।